सब्सक्राइब कीचिए हमारे बिखाट इंडिया चैनल को और घंटी के आइकन को दबा कर सबसे पहले ग्रशी संबंदी वीडियो को देखें नेमेटोड दुनिया भर में फल और सबजी की फसल की उपज में होने वाली भारी नुकसान के लिए जिम्मेदार होते हैं रूट नौट नेमेटोड नामक छोटे सूतर क्रिमी जमीन में ही रहते हैं और उनके लारवा पेड की जड़ों पर हमला करते हैं नेमेटोड जड़ों के अंदर जाकर अंडे देते हैं जिससे जड़ों में गांटे बन जाती हैं और उनसे पानी एवं पोशक तत्मों का अवशोशन एवं प्रवाह नहीं हो पाता है जिससे ग्रसित पौधे ज्यादा नहीं बढ़ पाते भारत में नेमेटोर की समस्या को 1901 में दक्षिन भारत में उजागर किया गया था इसके बाद भारत के विभिन वैग्यानिकों ने देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग फसलों में नेमेटोर इन्फेक्शन की पहचान की चूंकि नेमेटोर जमीन के अंदर रहते हैं इसलिए आसानी से नजर नहीं आते किसान नेमेटोर इंफेक्शन के लक्षणों को पहचान नहीं पाते और उन्हीं ये फफून लगना या पोशक तत्वों की कमी या पौधे की शारिरिक बनावट में कमी लगती है इसकी वज़ा से भारत सरकार नेमेटोलोजी विभाग के जरिये कई जाग्रुपता कारेक्रम चला रही है जिनका उत्देश समेकित समाधानों के जरिये नेमेटोर के निवारण के बारे में बताना है जिसमें नेमेटीसाइट का प्रयोग बहुत महत्वपूर्ण है पॉली हाउस के मामले में नेमेटोर की समस्या और भी ज्यादा है क्योंकि वहां की परिस्थितियां नेमेटोर के विकास के लिए सबसे अनुकूल है इसलिए किसान के लिए फसल की सुरक्षा कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है कभी कभी उन्हें फसल जड़ से उखाडने पर मजबूर होना पड़ता है नमेटोर समस्या की वजह से उनको भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है वरतमान में नमेटोर नियंतरन का उपाय विशाक्त रसायन है ये नेमेटोर नियंतरन के लिए एक अच्छा उपाय नहीं है क्योंकि इसमें दक्षता की कमी है जिस वजह से किसानों को भारी नुकसान होता है नेमेटोर नियंत्रन के लिए एक क्रांतिकारी निवारण बायर प्रस्तुत करता है वेलम प्राइम तकनी की रूप से एक उन्नत नेमेटी साइड वेलम प्राइम नेमेटोर नियंतरन के लिए एक नया उपाय प्रदान करता है ये पहला ऐसा नेमेटी साइड है जो किसानों की सेहत और प्रकृति को बिना कोई नुकसान पहुंचाए फसल की सुरक्षा करता है बायर का वेलम प्राइंग नेमेटोड नियंतरन के लिए एक सतत और लंबे समय तक चलने वाला उपाय प्रदान करता है ड्रेंट सीचाई या ड्रिप सीचाई के जरिये जब इसे जमीन में डाला जाता है तब ये पौधे की जड़ों पर सुरक्षा कवज बना कर जड़ों को सुरक्षा प्रदान करता है इसके असर से नेमेटोड शक्तिहीन हो जाते हैं और सुई के आकार में आकर उनका अंत हो जाता है इससे नेमेटोड लार्वा अंडों से बाहर नहीं आपाते और जड़ों के नुकसान की रोक थाम होती है सिहतमन जड़ों से पौधे और फसल की उपज में अच्छी बढ़ोतरी होती है बीमारी के होने की संभावना में भी कमी आती है जो की पहले नेमेटोड की अधिक संख्या में उपस्तित होने की वज़ा से होता था प्रयोग की विधी नेमेटोड कोशिका में माइटोकॉंड्रिया पावर प्लान का काम करते हैं वेलम प्राइम नेमेटोड के माइटोकॉंड्रिया के श्वसन श्रिंखला को रोकता है जिससे नेमेटोड की उर्जा यानि ATP में तेजी से गिराव अटाती है वेलम प्राइम ऐसा पहला नेमेटी साइड है जो कॉम्पलेक्स द्वितिय के निशेत के जरिये काम करता है और नेमेटोड नियंतरण एक नए तरीके से करता है वेलम प्राइम के उपयोग के बाद नेमेटोड सुई के आकार में आने के बाद निश्क्रिय हो जाते हैं इलाज के प्रथम लक्षन उपयोग के आदे घंटे बाद नजर आने लगते हैं रैडोफोलस सिमिलिस ये मिलोड जिन SPP नेमेटोड पर वेलम प्राइम का असर होते ही वो सुस्थ हो जाते हैं और एक से दो घंटे में निश्क्रिय हो जाते ही बायर का वेलम प्राइम आपकी फसल की सुरक्षा लंबे समय तक करेगा इसलिए इसका निरधारित मातरा में इस्तेमाल अवश्यक रहता है वेलम प्राइम के इस्तेमाल से फसल के उत्पादन एवं गुणवत्ता दोनों में बढ़ोतरी होती है और किसान को निवेश पर बहतर प्रतिफल मिलता है आप देख सकते हैं कि सुझाएगा इस समय मातरा और उपयोग करने के सही तरीके से वेलम प्राइम का निमेटोड नियंत्रण में बहतर प्रभाव होता है प्रयोग की विधी वेलम प्राइम का अधिक्तम फाइदा लेने के लिए इसके उपयोग के दौरान बहुत सावधानी बरती चाहिए सही प्रयोग मातरा को सही तरीके से इस्तमाल करना बहुत जरूरी है चुंकि निमेटोड पौधों की जड़ों के आसपास ही रहते हैं इसलिए ये सुनिश्चित करना जरूरी है कि वेलम प्राइम जड़ों के पास अच्छी तरह से पहुँच जाए सबसे बहतरीन तरीका है ड्रेंट सीचाई या ड्रिप सीचाई यदि आप ड्रेंट सीचाई का प्रयोग करते हैं सबसे पहले ध्यान दें कि वेलम प्राइम के प्रयोग से पहले जमीन में नमी अवशक्ता के अनुसार हो पर ध्यान रहे जमीन नम हो ज्यादा गीली नहीं अगला काम है वेलम प्राइम को पौधे के तने के आसपास एक गोलाई में लगाना ध्यान रहे कि वर्तमान जड़ के क्षेत्र और भविश्य में बढ़ने वाले जड़ों के क्षेत्र को भी आप अच्छी तरह से ढंक ले अंत में जरूरत के मुताबिक पानी का छिड़काव करें ताकि वेलम प्राइम पौधे के जड़ क्षेत्र में अच्छी तरह पहुँच जाए लंबे समय तक बचाव के लिए जमीन में सही मातरा में नमी होना जरूरी है ताकि वो वेलम प्राइम को जड़ क्षेत्र में वेवस्थित रख पाए अब आप निमेटोर के हमले से सुरक्षित हैं यदि आप डिपसी चाई का प्रयोग करते हैं तो डिपर को पौधों के पास और उनकी सीध में लगाना चाहिए ये धियान रखना चाहिए कि सभी डिपर में बराबर बहाव हो ये समय समय पर जांचते रहें जांचने के बाद वेलम प्राइम को लगाना शुरू करें पर पहले ये सुनिश्चित कर लें कि जिस मिट्टी में वेलम प्राइम डालना है उसमें परियाप नमी हो ये पौधे पर सुखे के दबाव को कम करने और वेलम प्राइम को सही तरह से वितरण के लिए जरूरी है इसलिए पहले डिप सिस्टम से मिट्टी को नम कर लें पर याद रहे कि मिट्टी नम रहे गीली नहीं पानी डालने के बाद डिप सिस्टम से वेलम प्राइम को डालिए ध्यान रहे कि भविश्य में आने वाली जड़ों का क्षेतर भी ढगा हुआ हो वेलम प्राइम लगाने के बाद पानी जरूर डालें ताकि वेलम प्राइम जड़ों के क्षेत्र में अच्छी तरह से पहुँच जाए अब आप निमेटोर के हमले से सुरक्षित है ध्यान रहे कि आप अधिक्तम लाव पाने के लिए बताई हुई बातों का पालन करें क्योंकि अगर वेलम प्राइम जड़ों तक सही तरह से नहीं पहुँच पाता या मिट्टी में अत्याधिक नमी की वज़ह से वो बहे जाता है तो नियंतरण सही तरह से नहीं हो पाएगा प्रयोग मात्रा वेलम प्राइम को प्रती एकड 500 मिलिलीटर की मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए याद रहे वेलम प्राइम नेमेटोड का नियंतरन एक नई कार्य प्रणाली से करता है ये इस्तेमाल के 30 मिनिट के अंदर अपना असर दिखाना शुरू कर देता है और पूरे फसल मौसम में नियंतरन प्रणाल करता है वेलम प्राइम सुझाएगा इस समय मात्रा और उपयोग करने के सही तरीके से बहतर प्रभाव देता है वेलम प्राइम किसानों की सेहत और प्रकृती को बिना कोई नुकसान पहुंचाए फसल की जड़ों को निमेटोड से सुरक्षा प्रदान करता है फिलहाल हमारे पास टमाटर की फसल का लेबल क्लेम है और हम बाकी फल और सबजियों के लेबल क्लेम पाने के प्रयास में जुटे हुए हैं बायर का वेलम प्राइम बनिये करांती का हिस्सा अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें पिखाट इंडिया चैनल को